कोईले पराधारित NTPC सूपर थर्म पाप प्लान्ट महराश्य के सोलापुर में स्थित है ये विद्ध्य दुत्पादा ने काई 5 प्रमुग प्रनालीयों से मिलकर बनी हैं। कोईला प्रणाली, जल प्रणाली, भाप एवं विद्युद उत्पादन प्रणाली, विद्युद वित्रन प्रणाली और फ्लू गैस एवं राख प्रणाली कोईला प्रणाली कोईला घादानों से कोईला भारतीय रेलवे के माधियम से 16 पूर पार स्टेशन तक पहुँचाया जाता है रेलवे वैगनों से कोईले को वैगन टिपलरों की मदद से एक एक करके खाली कर दिया जाता है कोईले की छोटे-छोटे टुकडे करने के लिए कोईला कन्वेयर बेल्ट त्वारा क्रश ग्रह तक पहुचाया जाता है इन कोईले के टुकडों को बेल्ट कन्वेयर के माध्यम से मद्धेवर्थी भंडारन के लिए कोईला बंकरों मिले जाया जाता है अधिशेश कोईले को स्टाकर रिकलेमर की मदद से कोईला याड में जमा किया जाता है और जब भी आवशक्ता होती है तब कोईले को पुना प्राप्ट किया जा सकता है जल प्रणाली भीमा नदी परस्थित उजनी बान से पानी को दो 117 किलो मीटर लंबी पाइपलाइनों के माध्यम से सहीं अंत्र तक पहुँचाया जाता है पानी को दो जलाशयों में संग्रहित किया जाता है जिनकी कुल सम्टा लगबग 7.4 लाग घन मीटर है जलाशय के पानी का उप्योग विभिन प्रयोजनों के लिए शुद्ध पानी तथा डी मिनरलाइस पानी के उत्पादन के लिए किया जाता है पानी को ग्रेट फिल्टर, सक्रिय कार्बन फिल्टर एवं विभिन रसाइनों से गुजारने के बाद सभी आइनों से मुख डी मिनरलाइस पानी का उत्पादन होता है जिसे बॉयलर में उप्योग करते हैं भाप एवं विद्धुद उत्पादन प्रणाली बंकरों से कोईले को कोईला मिल में बारीक चूर्ण बनाने के लिए भेजा जाता है बारीक कोईले को भट्टी में पहुचाया जाता है कोईला जलाने से निकलने वाली उश्मा पानी को बॉयलर में उच दबाव और उच तापमान वाली भाप में परिवर्दित कर देती है यह उच्छ दबाव और उच्छ तापमान की भाप जनरेटर के साथ जुड़ी हुई टर्बाइन में भेजी जाती है। इन टर्बाइनों में भाप में संग्रहित उष्ण उर्जा, यांत्रीक उर्जा में परिवर्थित होती है। और अंत में जनरेटर यांत्रीक उर्जा को विद्यूत उर्जा में परिवर्दित कर देता है। टर्बाइनों में भाप के विस्तार के बाद भाप को कंडेंसर में संगनित किया जाता है। इस भाप से बने पानी को वापस डी एरिेटर के माधियम से वापस बॉलर में पंप किया जाता है। कंडेंसर से निकलने वाला गरम ठंडा पानी कूलीन टावरों में नालिकाओं द्वारा बूंदों के रूप में छिड़काव करके वापस ठंडा किया जाता है विद्युत वित्रन प्रणाली जनरेटर द्वारा उत्पादित बिजली अंतता स्विच याड के माध्यम से ग्रिड में वित्रन के लिए भेज दी जाती है फ्ल्यू गैस एवं राक प्रणाली राक का लगबग 20% राक हॉपर में भट्टी के तल पर गिरता है जो पानी से भरा होता है और राक एवं पानी के मिश्रन को भूल के रूप में राक संगरहन करने के लिए निर्मान किये गए तलाब में ले जाया जाता है फ्लाई आश को इलेक्रोस्टाटिक प्रेसिपिटेटर के माध्यम से शुष्क रूप में ESP हॉपर द्वारा साइलो में स्थानांत्रिद कर सिमेंट और निर्मान उद्योगों जैसे विभिन उद्योगों में उपयोग के लिए ढखकर प्रको द्वारा भेजा जाता है लौक आधी के लिए किया जाता है एंटीपीसी का मंत्र है गो ग्रीन एंटीपीसी एसी नीती का पालन करता है जिसमें नई प्रौध्योगी की परिकल्पना होती है और संसाधनों का कुशल उपयोग होने के साथ साथ पर्यावरन का ध्यान रखा जाता है